बढ़ान सबार चुनाओं में महाराष्ट को जो एक यश मिला है और लोगों ने जो जीत हमको दी है उसके लिए मैं महाराश की जनता का बहुत बहुत आभार वेक्त करता हूँ एक बड़ा ही स्पष्ट मैंडेट महाराश की जनता ने हमारे एलाइंस को हमारी महायुत्य को यहाँ पर दिया है पर इसलिए महाराष्ट की जलता का मैं आभारी हो। मैं साथी में आभार वेक्ष करना चाहता हूँ हमारी नेता और भारत के प्रधान मंत्री आदर्णिय दरेंदर मोदी जी का, साथी में हमारे अद्ध्यक्ष अमित्भाई शाह जी का और हमारे कारे द्ध्यक्ष शी जगत्परकाश नडड़ा जी का, कि जिन्होंने इस पूरे चुनाओं में हमारा भारत दर्शन किया और हमारा होसला भी बढ़ाया। मैं साथ में अभारत करना चाहता हूं, हमारे महायूती के जो निता है, शीब सरा के निता उद्धो ठाकरे जी का, हमारे रिपा के रामदा स्ठोले जी का, हमारी मिनायक मेंटे जी का, सदावाओ खोज जी का, मानियो जानकर जी का बहुत-बहुत आभायवेट करना चाहता हूँ कि इन सभी ने इस चुनाव में बहुत सहकारे किया और उसे करण एक बड़ा ही अच्छा मैंडेट हमको यह नबर मिला है कुल मिलाकर अगर हम देखे तो भारती जनता पार्टी को एक सो पाच के करीब सीटे अभी दिखाई पड़ रही है कुछ आगे पीछे होगी और सबसे बड़े धल के रूप में महाराष्ट में फिर एक बार भारती जनता पार्टी चुनकर आई है हमारे साथ में हमारी अगर्णन के लोग शुबसेना ये सारे हम सभी को अच्छी सीटे मिली है ये बात सही है कि पिछले बार से कुछ सीटे हमको कम मिली है लेकिन अगर हम देखे तो पिछले समय महाराष्ट में भारती जनता पार्टी दो सो साथ सीटे लड़ी थी और हमारी 122 सीटे आए थी इस बार हम देड़ सो सीटे लड़े है और हमारी साथी 14 सीटे लड़े है और हमारी कि 105 सीट आई है इसका मतलब यह है कि पिछले समय हमारा स्ट्राइक रेट यह 47 परसेंट था 47 प्रतिशत अब हमारा स्ट्राइक रेट यह 70 परसेंट है सब्तर प्रतिशत है जितनी सीटे हम लड़े उसमें से 70 प्रतिशक सिर्टों पर हमने विजय हासिल की है पिछले चुनाओं में भाराठ के जो कुल वोट है वोट में हमको 28 प्रतिशक वोट मिले थे 207 सीटे लड़कर और हमको तकरीबन 26 प्रतिशक वोट मिले है मात्र 1500 सीटे लड़कर तो मुझे ऐसा लगता है कि भारती जनता पारटी को निश्चित रूप से पिछले बार से अधिक वोट भी मिला है स्ट्राइक रेट भी मिला है और सीटों में मैं यह मानता हूँ कि कुछ सीटे हमारी कम हुए क्योंकि हम कम सीटे लड़े कुल मिलाकर अगर हम देखे तो जनता ने बड़ा डिसाइसियो एस प्रकार का मैंडेट दिया है जनता को हमसे अपेक्षाय है और मैं विश्वास के साथ कहता हूँ कि इन अपेक्षाओं को आने वाले पाच वर्षों में हम निश्चित रूप से पुगा करेंगे कि जा तक हमारी अपोजिशन का सवाल है तो हमारी सीटे कुछ कम हुए लेकिन अपोजिशन की कोई बहुत बारा सीटे बड़ी है ऐसी परिस्तिती भी दिखाईने पड़ती कि मूल रूप से बड़े पैमाने पर जो हमारे यहां पर कुछ लोगों ने खिलाफत की थी कुछ लोग ऑफिशल कैडियेट के खिलाफ लड़े थे विजेबी से लडेते, कुछ उनके किलाफ लडेते, कुछ हमारे किलाफ लडेते ैसे बहुत लोगों ने विजेब आई है और मुझे जुसरा लगता है कि यह जो चुनकर आय ख़ये है अबी तक तकरीबर 15 लोगों ने मुझ से बाचीत की है, मेरी भी उनसे बाचीत हुई है, और ये 15 लोग हमारे एलाइंस के साथ आएंगे, इसमें से करी लोग हमारे रेगूलर कारे करता ही है, लेकिन किनी कारणों से उनको टिकट नहीं दें पाए, या सीटे करीशी उसे ना के पाल दें, कई हमारे पास आई, तो ऐसे में ये लोग चुनकर आए है, ये सारे लोग हमारे साथ रहेंगे, तो मैं ऐसा मानता हूँ कि एक बड़ा डिसाइसी उस प्रकार का हमारा मैंडेट होगा, एक महराष्ट में अगले पात साल के लिए मजबूत सरकार हम देंगे, वैसे महराष्ट में ये कई दशको के बाद हो रहा है, कि पात साल पूरी करके, एक सरकार और एक मुख्य मंत्री वापिस चुनकर आ रहा है, तो मुझे असा लगता है कि ये भी एक बहुत ही महराष्ट में इस प्रकार का परिवर्तन महाराष्ट के मैंडेट में हमको दिहाई पड़ता है, मैं महाराष्ट की देटन के हमना लें, में ineत्रमकट में मुख्याईट के बहुत है, महारेची मोरे कि दकी मैं भी खांता हुएम ये जनादेश को सविकृत करते हुए उनका अभार व्यक्करते हुए, कि अश्वत करना चाह्ता हूँ एक उनकी जो अपेक्षाह है और अपेक्षाह उपन हमारी सरकार खरी हुदे है